कक्षा एक, विषय गणित, पाठ पंद्रह, 9 का परिचय तथा लेखन। 9 का परिचय तथा लेखन। बच्चों, आज हम नंबर 9 सीखने जा रहे हैं। बताओ, मेरे पास कितनी चॉकलेट्स हैं?
मैडम, आपके पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ चॉकलेट्स हैं।
अरे वाह, 9 चॉकलेट, मजा आ गया। बच्चों, क्या आप मुझे बता सकते हो कि इस तस्वीर में आप क्या देख रहे हैं?
मैडम, इस तस्वीर में घोंघे दिखाई दे रहे हैं।
कितने घोंघे हैं?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। मैडम, नौ घोंघे हैं।
बिल्कुल सही। और इस तस्वीर में कितनी टोपी है?
मैडम, टोपी भी नौ है।
बिल्कुल ठीक। अब आपको इस चौखट में 9 मोती बनाने हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ।
बहुत बढ़िया। अब मैं आपको एक रस्सी दूंगी। आपको 9 पेंसिल के आसपास एक रस्सी का घेरा बनाना है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ।
शाबाश! अब 9 रबर के आसपास इस रस्सी का घेरा बनाओ।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ।
वाह, आपने इस रस्सी को बिल्कुल सही तरीके से रखा है। अब मुझे 9 उंगलियां दिखाओ। अच्छा, अब मैं चाहती हूँ कि 9 छात्र मेरी टेबल पर आएं।
साइली, आप उन्हें गिनो।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। बस। अमर, वापस अपनी बेंच पर बैठ जाओ। मैडम, ये नौ छात्र हैं।
मैं अब आपको नौ नंबर लिखना सिखाऊँगी, लेकिन इससे पहले मेरी बात दोहराएँ। आठ और एक मिलकर नौ बनते हैं।
आठ और एक मिलकर नौ बनते हैं।
ये देखो, मैंने बिंदुओं की सहायता से नौ नंबर की आकृति बनाई है। पहले हम अभ्यास करने के लिए इस आकृति पर पेंसिल चलाएँगे और फिर बिंदुओं की सहायता के बगैर नौ नंबर लिखेंगे। चलो अब शुरू करते हैं। तो ये है आपका नंबर नौ। बाकी आकृतियों पर भी पेंसिल चलाएँ। शाबाश! आप सभी ने बिंदुओं से बनी आकृति पर अच्छे ढंग से पेंसिल चलाई है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि बिंदुओं की सहायता के बगैर नौ कैसे लिखा जाए और अब आपकी बारी है बिंदुओं की सहायता के बिना नौ लिखने की। नौ। बहुत बढ़िया। अब घर पर भी इसका अभ्यास करना। नौ लिखते वक्त नौ बोलना मत भूलना।